प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को सुबह करीब साढ़े दस बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से फिनटेक से जुड़े हुए global thought leadership platform Infinity Forum के दूसरे संस्करण को संबोधित किया। इन्फिनिटी फोरम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, ऑस्ट्रेलियाई पीएम ने साल की शुरुआत में कहा था कि भारत ग्लोबल साउथ के नेतृत्व देने के लिए मजबूत स्थिति में है। कुछ हफ्ते पहले वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने कहा था कि भारत में लाल फितशाही कम हुई है और निवेश के लिए बेहतर माहौल है। बता दें कि इन्फिनिटी फोरम का दूसरा संस्करण वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट 2024 के पूर्ववर्ती कार्यक्रम के रूप में भारत सरकार के तत्वाधान में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण और गिफ्ट सिटी द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया गया। यह फोरम ऐसा मंच है कि जहां दुनिया भर से प्रगतिशील विचार, गंभीर समस्याएं, नई टेक्नोलॉजी की तलाश की जाती है, उन पर चर्चा की जाती है और समाधानों व अवसरों में विकसित की जाती है। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा, भारत लचीलापन और प्रगति का एक शानदार उदाहरण बनकर उभरा है। ऐसे महत्वपूर्ण कालखंड में गिफ्ट सिटी में 21वीं सदी की आर्थिक नीतियों पर मंथन होना गुजरात का गौरव बढ़ाने वाला है। यह फोरम एक ऐसा मंच प्रदान करता है जहां दुनिया भर से प्रगतिशील विचार, गंभीर समस्याएं, नवीन प्रौद्योगिकियों की तलाश की जाती है। वाइब्रेंट गुजरात वैश्विक शिखर सम्मेलन 2024 के पहले इन्फिनिटी फोरम 2 का आयोजन किया जा रहा है।
आप सभी का इन्फिनिटी फोरम के दूसरे एडिशन में अभिनंदन है। मुझे याद है जब दिसंबर 2021 में हम पहले इन्फिनिटी फोरम के दौरान मिले थे तो पैंडेमिक की जगह से, उसकी वजह से दुनिया में कितनी अनसर्टेनिटी थी। हर कोई ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ को लेकर आशंका में था और ये चिंता आज भी खत्म नहीं हुई है। जियोपॉलिटिकल टेंशन, हाई इन्फ्लेशन और डेट लेवल्स की मुश्किलें आप सभी बहुत अच्छी तरह जानते हैं। ऐसे समय में भारत रेजिलियंस और प्रोग्रेस का एक शानदार उदाहरण बनकर उभरा है। ऐसे महत्वपूर्ण कालखंड में गिफ्ट सिटी में 21वीं सदी की आर्थिक नीतियों पर मंथन होना गुजरात का गौरव बढ़ाने वाला है।